हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूँ Archana kitchen kanpur से। तो दोस्तों, आप लोगों ने करेला की सब्ज़ी तो बहुत ही खाई होगी, पर मैं जिस तरीके से बनाऊँगी करेले की सब्ज़ी, आप उस तरीके से बनाइए, बिल्कुल नहीं कड़ुआएँगे और बहुत ही अच्छे बनते हैं और बच्चे भी खा लेंगे, इतने ही अच्छे बनेंगे आपके करेले, बिल्कुल नहीं कड़वे होंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट कर देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने ले लिए है पाँच सौ ग्राम करेले हैं और करेलों को मैंने अच्छे से धुल लिया है और धुल करके अब इसका मैं जो ऊपर का छिकला है वो मैं निकाल देती हूँ। हल्का सा मुझे निकालना है, ज़्यादा मुझे नहीं निकालना है। तो यहाँ पर मैं हल्का हल्का सा निकाल देती हूँ और निकालने के बाद मैं सभी करेले अपने इसी तरीके से मैं छील करके रेडी कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने करेला छील करके और इनको फिर से धुल लिया हूँ और धुल करके अब मैं इनको गोल गोल से काट लेती हूँ। एकदम मुझे पतले काटना है गोले गोल से। तो यहाँ पर मैं इसी तरीके से अपने साथ यहाँ पर मैं सभी करेला इसी तरीके से काट लूँगी और काट करके ये मैं रख लेती हूँ। और यहाँ पर मैंने सभी करेला अपने जो है ना वो मैंने काट लिए हैं। अब ये कड़ुआ है ना, इसीलिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा नमक लिया है और नमक मैं मिला करके रख देती हूँ। कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए नमक मिक्स करके रख देती हूँ, इसलिए कि जिसमें जो इसका कड़ुआपन है ना वो निकल जाए, एकदम बिल्कुल करेला ना कड़ुआए नहीं खाने में। तो यहाँ पर मैं इनको रख देती हूँ साइड में और तब तक मैं अपने प्याज काट लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने सात सात आठ प्याज लिए हैं और प्याज को मैं बारीक बारीक से काटूँगी। तो इनको मैं प्याज भी इसी तरीके से अपना काट करके रेडी कर लेती हूँ। और इधर मैंने अंबिया ली है जो मैंने चार, तीन चार छोटी छोटी थी वो पक गई थी तो मैंने तब भी डाल दिया है जिसमें कि खट्टापन आ जाए। इधर मैं कुछ खड़े मसाले ले लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने आधी चम्मच मेथी लिया है, एक चम्मच अजवाइन और एक चम्मच मैंने राई, एक चम्मच जीरा और आधी चम्मच मैंने धनिया ली है। और इनको कुछ सेकेंड के लिए तवा में कम से कम दो मिनट तक मैं इसी तरीके से भून लूँगी। धीमी आंच में मुझे भूनना है। और ये हमारे जो भुंज करके रेडी हो गए हैं तो इन्हें मैं रख देती हूँ ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडे हो जाएंगे तो मैं मिक्सी में पीस लूँगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं और हमारे करेलों से पानी एकदम अच्छे से छूट चुका है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी और डाला है, करीब एक लोटा पानी, और इसे मैं अच्छे से धुल करके और निचोड़ करके निकाल लेती हूँ। जो इसका कड़ुआपन है वो इसी तरीके से सब निकल जाएगा। और इसे मैं निचोड़ के रख देती हूँ साइड में। और इधर मैं रख देती हूँ गैस पे कढ़ाई, और कढ़ाई में मैंने एक बड़ा चम्मच तेल डाला है। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया तो जो मैंने प्याज काटा था ना वो मैं डाल देती हूँ और प्याज को अच्छे से फ्राई होने देते हैं।
तो दोस्तों, अगर हमारी ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और नीचे लाइक का बटन है वो ज़रूर आप लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो दोस्तों, आप लोग कैसे बनाते हैं करेला वो हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर हमारे दो तीन मिनट प्याज मैंने हल्की आंच में भूंजा है और यहीं पर मैं डाल देती हूँ अम्बिया और करेला और इन्हें हल्की आंच में बिल्कुल धीमी धीमी आंच में मुझे इनको फ्राई करना है। तो यहाँ पर दो से तीन मिनट तक इसी तरीके से चलाती रहूँगी और चलाने के बाद में अब मैं यहाँ पर ले लेती हूँ आधी चम्मच हल्दी और एक चम्मच या दो चम्मच मैं भर करके वही मसाला जो मैंने अभी पीसा है भूंज करके वो मैं मसाला डाल देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने ढाई चम्मच डाला है। तो अब यहाँ पर मैं ले लेती हूँ स्वाद अनुसार नमक और नमक डाल करके अच्छे से मिक्स कर देते हैं। पानी हमें बिल्कुल इसमें नहीं डालना है करेलों में, क्योंकि मुझे एकदम बिल्कुल सूखे सूखे भुजिया बनाना है। और यहाँ पर अच्छे से सब मिक्स कर देते हैं और मिक्स करने के बाद में अब मैं ढक्कन कर देती हूँ बंद और बंद करके धीमी आंच में पकने देते कम से कम 20 मिनट तक करेलों को पकाऊंगी, जिसमें कि हमारे करेला है ना बहुत ही अच्छे से पक जाए। और दोस्तों, इनको बीच बीच में भी देखना भी है कि हमारे करेले जले ना और चलाना भी है बीच बीच में। तो दोस्तों, यहाँ पर अभी हमारे करेले जो है ना वो बीच में मैं चला देती हूँ और यहाँ पर हमारे करेले एकदम बढ़िया से बन करके रेडी हो जाएंगे। तो ये लीजिए, हमारे करेला जो है ना वो बन करके रेडी हो गए हैं। आप इन्हें पूड़ी या पराठा के साथ या रोटी के साथ या चावल के साथ सर्व करिएगा, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो दोस्तों, हमारी ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और ये गारंटी है कि ये करेला बिल्कुल कड़वा नहीं सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कर लेना और हर दिन मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.